Hello and welcome to my YouTube channel. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं बिहार बजट 2022 और 2023 से जो रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो MCQ Question है उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें पार्ट फोर तक ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है। पार्ट फोर तक ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है वीडियो। इस वीडियो में हम लोग पार्ट फाइव हम लोग डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं हम लोग इक्यासी नंबर क्वेश्चन। जन्मजात हृदय रोग के मुफ्त इलाज के लिए बिहार सरकार द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई थी? तो इसका नाम है क्या? बाल हृदय योजना। तो ऑप्शन सी सही है, यानी जन्मजात जिसको हृदय रोग हो गया है जिस बच्चों को, तो उसको इलाज के लिए जो है राज्य सरकार जो है वह एक योजना शुरू की, की है जिसका जो कि फ्री इलाज करवाता है। इसका नाम है बाल हृदय योजना। तो ऑप्शन इसका सी सही है। अगला है, निम्नलिखित में से किसे भारत माला परियोजना के तहत राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में घोषित किया गया है? तो इसमें आमस दरभंगा भी है, पटना से बेतिया भी है, आमस से पटना भी है और दरभंगा से एम्स है। यानी इसमें जो चारों है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपरोक्त में से एक से अधिक। इन सबों को जो है राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में घोषित किया गया है। अगला है state sports academy cum international cricket stadium का निर्माण कहाँ हो रहा है? तो यह जो है राजगीर में हो रहा है। स्टेट स्पोर्ट्स एकेडमी बन रहा है और इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में यहाँ बन रहा है राजगीर में। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी राजगीर। अगला है कृषि सांख्यिकी की सटीकता के लिए किस मोबाइल ऐप का उपयोग किया जा रहा है? तो सही उत्तर है सीसीई ऐप। इसका जो फुल फॉर्म है सीसीई का, crop cutting experiment mobile app. यह जो है कृषि सांख्यिकी की सटीकता बतलाता है। तो सही उत्तर है option number C CCE app. अगला है कौन सा संस्थान जो है बिहार कोसी बेसिन विकास परियोजना का समर्थन कर रहा है? तो यह है जो विश्व बैंक है वह कोसी बिहार कोसी बेसिन की विकास परियोजना का समर्थन यह कर रहा है विश्व बैंक जो है। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। अगला है वित्त वर्ष 2021-22 में जी प्लस वन प्रकार के संयुक्त श्रम भवन निर्माण के लिए जिला प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान की गई है, तो किस जिले को? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी शिवहर को संयुक्त श्रम भवन निर्माण के लिए जिला प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान की गई है। अगला है भारत 2021 के लिए राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में बिहार का रैंक क्या है? तो बिहार का जो रैंक है वह छठा स्थान है? तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, छठा स्थान है। अगला है, बिहार राज्य में प्रवासी मजदूरों के लिए किस योजना के तहत माइग्रेशन काउंसलिंग सह पंजीकरण केंद्र स्थापित किया जाना है? तो यह है संकल्प योजना के तहत जो है प्रवासी मजदूरों के लिए माइग्रेशन काउंसलिंग सह पंजीकरण केंद्र स्थापित किया जाना है। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, संकल्प योजना। अगला है, राज्य के किन जिले में प्रस्थान पूर्व उन्मुखीकरण प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किए गए थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से एक से अधिक, option number E, Siwan, Gopalganj, Madhubani, Paschim Champaran. अगला है चौसा, जो कि बक्सर में है, में स्थापित green field thermal power plant को किस वर्ष में शुरू करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो इसे 2023-24 में शुरू करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी। अगला, सबसे ज्यादा स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो यह है बिहार राज्य जो है वह बन गया है सबसे अधिक प्रीपेड मीटर लगाने वाला देश का पहला राज्य। अगला, बिजली कनेक्शन लेने के लिए किस ऐप का इस्तेमाल किया जा रहा है? तो यह है सुविधा ऐप। इसके द्वारा आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं और आपको नया बिजली का कनेक्शन मिल जाएगा। आपको इस ऐप के द्वारा आपको डिटेल फिल करना होगा, अपलोड करना होगा डॉक्यूमेंट्स, उसके बाद आपको नया कनेक्शन का रिक्वेस्ट जनरेट हो जाएगा। सही उत्तर है सुविधा ऐप। अगला है नीच मछली ऊपर बिजली योजना के तहत किन जिलों में फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट लगाने का काम चल रहा है? तो जो फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट जो बन रहा है वह दरभंगा में भी बन गया है और सुपौल में भी यह बन रहा है, यानी कि यही दो ऑप्शन से हो गया, उपरोक्त में से एक से अधिक हो गया। सही उत्तर इसका ऑप्शन नंबर ई हो गया, उपरोक्त में से एक से अधिक जगह पर। अगला है, बिहार राज्य में कुल कितनी जल विद्युत परियोजनाएं हैं? तो बिहार राज्य में जो है कुल तेरह जल विद्युत परियोजनाएं हैं। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी तेरह। अगला है, आंधी तूफान की पूर्व चेतावनी के लिए कौन सा मोबाइल ऐप विकसित किया गया है? तो इसका नाम है इंद्र ब्रज। इंद्र व्रज जो है वह एक मोबाइल ऐप है जिसके द्वारा आंधी तूफान की पूर्व चेतावनी जो है इस मोबाइल ऐप के माध्यम से प्रदान किया जाएगा। तो ऑप्शन सी इसका सही है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 को लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो देश का जो पहला राज्य बना है वह है बिहार, जो कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 को लागू किया है। अगला, बिहार के किस परिपथ को स्वदेश दर्शन योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार से मंजूरी मिली है? स्वदेश दर्शन योजना के तहत जो है पर्यटन मंत्रालय का जो मंजूरी मिला है उसमें है बिहार के जैन परिपथ भी है, बिहार का कंवरिया परिपथ भी है मंदार हिल भी है, अंग प्रदेश परिपथ भी है, ये चारों है। तो सही उत्तर इसका है उपरोक्त में से एक से अधिक। अगला है इंडिया टुडे समूह द्वारा किस जिले को सर्वश्रेष्ठ आध्यात्मिक गंतव्य के रूप में पर्यटन पुरस्कार मिला है? यह है बोध गया। बोध गया जो शहर है उसको इंडिया टुडे समूह के द्वारा सर्वश्रेष्ठ आध्यात्मिक गंतव्य के रूप में पर्यटन पुरस्कार मिला है। सही उत्तर है ये बोध गया। अगला है जनता से सीधा संवाद स्थापित करने के लिए जुलाई 2021 में कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो जो जनता दरबार में जो मुख्यमंत्री के द्वारा जो है हर सोमवार को जनता दरबार लगाया जाएगा, यह जो है जनता से सीधा संवाद करने के लिए जुलाई 2021 से यह कार्यक्रम शुरू किया गया है। तो सही उत्तर है इसका ऑप्शन सी, जनता के दरबार में मुख्यमंत्री। अगला है 13 नवंबर 2021 को वर्चुअल रूप से आयोजित 75वें स्कॉच शिखर सम्मेलन में किस राज्य को गवर्नेंस गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो यह राज्य है बिहार राज्य को सम्मानित किया गया है गवर्नेंस गोल्ड अवार्ड से। अगला, बिहार के सरकारी सेवकों की शिकायत निवारण प्रणाली के लिए कौन सा वेब पोर्टल तैयार किया गया है? इसका नाम है सेवा समाधान। सेवा समाधान जो है वेब पोर्टल है, वह बिहार के सरकारी सेवकों के शिकायत निवारण प्रणाली के लिए वेब पोर्टल तैयार किया गया है। सही उत्तर है ऑप्शन बी। अगला, किस जिले में मिथिला पेंटिंग इंस्टीट्यूट बनाया जा रहा है? तो मिथिला जो पेंटिंग है वह मधुपन मधुबनी, यह जो है मधुबनी जिले में, मधुबनी जिले में यह बनाया जा रहा है। तो ऑप्शन सी इसका सही है, मधुबनी जिले में मिथिला पेंटिंग इंस्टीट्यूट बनाया जा रहा है। अगला है, वित्तीय प्रबंधन के लिए प्रबंधन प्रणाली कार्यान्वित करने की योजना बनाई गई है। यह 2022-23 के लिए बनाई गई है। सही उत्तर है ऑप्शन बी 2022 और 23। अगला, सरकार का समर्थन करने और ई रसीदों के माध्यम से राजस्व प्राप्त करने के लिए कौन सी प्रणालियों को नियोजित किया जाता है? तो इसका है ऑप्शन बी ओ ग्रॉस है इसका। ओ ग्रॉस जो है सरकार का समर्थन करने और ई रसीदों के माध्यम से राजस्व प्राप्त करने के लिए जो है ओ ग्रास प्रणालियों को नियोजित किया जाता है। तो सही उत्तर है ओ ग्रास। तो यह रहा एमसीक्यू कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बिहार बजट 2022-23 से रिलेटेड है। कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो कि आपको हेल्प करेगा बिहार से रिलेटेड जो एग्जाम है इससे। So thanks for watching, please like, subscribe and share my video और कमेंट करें आपको कैसा यह वीडियो लगा इसके बारे में।